Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 या फिर इससे ज़्यादा का होगा।
तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी लोग बताइए कि आप में से कितने लोगों ने अभी तक इन तीनों वीडियोज़ को देख लिया है। ये तीनों लर्निंग वीडियोज है जो मैंने सिर्फ आप लोगों के लिए बनाया है और इन्हीं तीनों कॉन्सेप्ट का यूज करके मैंने जनवरी के अंदर ही बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट आप सभी के सामने बना करके भी दिखाया है। बात करें अभी के स्विंग stocks के बारे में तो 2023 का सबसे पहला स्टॉक जिसके अंदर मैंने इन्वेस्ट किया था वो था लैंडमार्क। और लैंडमार्क के अंदर मैंने क्यों इन्वेस्ट किया था ये आप लोग अगर इस वीडियो को देखते हैं तो आप लोग को बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। और लैंडमार्क के अंदर बहुत ही कम टाइम में मैंने मोर देन 20% प्रॉफिट बुक किया है। और जिस दिन मैंने पोजीशन बनाया था यानी कि 3 जनवरी को, उस दिन के वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि लैंडमार्क के अंदर मैंने अपना पोजीशन क्रिएट किया है। इसके बाद मैंने आप लोगों के साथ 9 जनवरी को टाटा मेटालिक्स का ग्राफ शेयर किया था अपने TELEGRAM CHANNEL पर, जो बिल्कुल फ्री है और आप सभी लोग इसे ज्वाइन भी कर सकते हैं। और 9 जनवरी के ही वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि टाटा मेटालिक्स के अंदर हम लोगों ने पोजीशन को क्रिएट किया है। क्यों क्रिएट किया है इसका रीजन मैंने वीडियो के अंदर डिस्कस किया था, लेकिन अगर आप लोगों को डिटेल में कॉन्सेप्ट जानना है तो आप लोग इस वीडियो को देख सकते हैं। अब जितने भी लोग इस वीडियो को देख चुके हैं वो लोग और भी ज्यादा कॉन्फिडेंस से टाटा मेटालिक्स के अंदर अपने पोजीशन को क्रिएट किए होंगे। और अभी टाटा मेटालिक्स हम लोग को 3.5% से ज्यादा का गेन शो कर रहा है। इसके साथ साथ मैंने एल एन टी के अंदर भी पोजीशन बनाया था, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को 11 जनवरी के ही वीडियो में बताया था कि अगर ये 2140 के ऊपर में सस्टेन करता है तो मैं एल एन टी के अंदर पोजीशन बनाऊंगा, यानी कि बनाने से पहले ही मैंने आप लोगों को अपडेट दे दिया था। फिर 12 जनवरी को एल एन टी के अंदर मैंने अपना पोजीशन क्रिएट किया था इस पॉइंट के आसपास में, तो भी मैंने आप लोगों को अपडेट दिया था और बताया था कि ये जो ट्रेंड लाइन है ये मेरा स्टॉप लॉस है, इसके टूटने पर मैं बाहर निकल जाऊंगा। इस समय मार्केट भले ही वीक नजर आ रहा था, लेकिन मैंने प्योरली प्राइस एक्शन को देख करके अपना स्विंग ट्रेडिंग पोजीशन बनाया था। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि ये इस ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेने के लिए भी आया था दोबारा। और इसके अगले दिन भी मैंने आप लोगों के साथ वीडियो में डिस्कस किया था कि एल एन टी के अंदर हमारा जो स्टॉप लॉस है वो अभी हिट नहीं हुआ है और मैं इसके अंदर पोजीशन अभी बनाए हुए हूँ। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि पिछले दो दिन में एल एन टी हम लोग को मोर देन 6% का गेन शो कर रहा है। तो अब आप लोग बताइए कि आप में से कितने सारे लोगों ने एल एन टी, टाटा मेटालिक्स या लैंडमार्क के अंदर अपना पोजीशन क्रिएट किया था मेरे साथ और एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट किया है, वो भी इस तरह के मार्केट में जहां पर हम लोग को एक वीकनेस नजर आ रहा था। डेली मेरी वीडियो को 350 से 400 लोग देखते हैं, अगर उनमें से सिर्फ एक ने भी अपना पोजीशन क्रिएट किया होगा इन तीनों stocks के अंदर तो मुझे जान करके बहुत ही ज्यादा खुशी होगा। और सिर्फ आप लोगों के लिए कल मैंने intraday stocks को कैसे सेलेक्ट करते हैं इसके ऊपर बहुत ही ज्यादा डिटेल से हर एक चीज को बहुत ही ज्यादा डिटेल में समझाते हुए आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाया और इस पर का रिस्पॉन्स मुझे देख करके उतनी ज्यादा खुशी नहीं हुई और इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए कल वीडियो भी नहीं बनाया था intraday stocks के ऊपर में कि आप लोग खुद से जाकर के एक बार ट्राई कीजिए stocks को खोजने का अगर आप लोगों से नहीं मिल रहा है तो आप लोग कमेंट करके बताइए। लेकिन फिर भी हम लोग देख सकते हैं कि पिछले 24 घंटा में सिर्फ 100 के आसपास लोगों ने इस वीडियो को अभी तक देखा है। और ये जो तीन वीडियो है, ये तीनों वीडियो का लर्निंग अगर आप लोग अच्छे से समझ लेते हैं तो फिर आप लोग स्टॉक मार्केट के अंदर से एक बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। मैं आप लोगों के सामने स्विंग stocks को सेलेक्ट कर रहा हूं, आप लोगों के साथ शेयर भी कर रहा हूं और उन सबके एनालिसिस के पीछे का जो लर्निंग कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर डिटेल में मैंने वीडियो बनाया हुआ है ऑलरेडी आप लोगों के लिए। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि लोग सीखना ही नहीं चाहते हैं। तो अगर आप लोग सीखना चाहते हैं तो मेरा सजेशन ये है कि इस तीन वीडियो को जरूर एक बार आप लोग चेक कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगेगा, कॉन्सेप्ट अच्छा लगेगा, तभी आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं आज के ट्रेडिंग के बारे में। तो पहले तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आज का दिन आप लोगों के लिए कैसा रहा। पर्सनली मैंने आज सिर्फ तीन intraday stocks में ट्रेड लिया था और तीनों में मेरा टारगेट अचीव हुआ है। पहले दो ट्रेड्स की एनालिसिस मैंने अपने प्रीमियम ग्रुप में शेयर किया था, जितने भी लोग चैनल के मेंबरशिप को ज्वाइन किए हैं उन लोगों के साथ में, और उन दोनों में बहुत ही ज़्यादा आसानी से हम लोगों का जो टारगेट है वो अचीव हुआ है। और तीसरे ट्रेड की एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ अपने फ्री TELEGRAM CHANNEL पर भी शेयर किया था, यानी कि हिंडाल्को का एनालिसिस शेयर किया था। इसके अंदर बहुत ही शानदार बुलिश पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा था। तो आई होप आप सभी लोगों ने इसके ब्रेकआउट आने पर एक बाई ट्रेड इनिशिएट किया होगा और हम लोग देख सकते हैं कि हिंडाल्को में ब्रेकआउट आने के बाद एक बहुत ही शानदार मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिला है। तो फ्री टेलीग्राम ग्रुप में भी अगर आप लोग ज्वाइंट है तो निश्चित ही इस तरह के एनालिसिस का फायदा उठा सकते हैं। साथ ही में द MarketVersians ग्रुप के साथ मैंने हिंदुस्तान यूनिलीवर का ट्रेड डिस्कस किया था और इसके अंदर भी आज हम लोगों ने बहुत ही अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है। और उसके साथ साथ भारती एयरटेल के अंदर भी मैंने एक ट्रेड प्रोवाइड किया था जिसके अंदर भी बहुत ही आसानी से हम लोग देख सकते हैं कि टारगेट अचीव हुआ है। तो मैंने अपने ट्रेडिंग के बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस कर दिया है। अब आप लोग भी नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन stocks के बारे में जिसे आप लोग कल के लिए अपने रडार पर रख सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक है एमसीएक्स। एमसीएक्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही सुंदर सा बुलिश पेनेंट पैटर्न टाइप में बनते हुए नजर आ रहा है और इसके अंदर कल हम लोग को बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट देखने के लिए मिल सकता है। तो कल अगर एमसीएक्स के अंदर कोई भी ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है तो हम लोग इसके अंदर बाई साइड के ट्रेड को इनिशिएट करेंगे। 1620 के ऊपर में जाकर के ये अच्छी तरह से सस्टेन करेगा, तभी आप लोग बाई साइड के ट्रेड में एंट्री लीजिएगा। एमसीएक्स के ट्रेड में कल हम लोग को एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छा खासा बाइंग होते हुए नजर आ रहा है और अब ये यहाँ पर जाकर के कंसोलिडेट कर रहा है खुद को। और इसके साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखें तो एक छोटा सा कप और हैंडल पैटर्न भी हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। और साथ ही में हम लोग ये भी देख सकते हैं कि जब इसके अंदर हल्का सा फॉल आ रहा है तो उस समय वॉल्यूम्स नहीं आ रहा है, लेकिन जब राइज हो रहा है तो वॉल्यूम्स भी हम लोग को थोड़ा सा अच्छा देखने के लिए मिल रहा है। तो इसीलिए ट्रेडर्स कल आप लोग एमसीएक्स को अपने रडार पर रखिएगा। लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, तो आप लोग इसे नोट कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। लेकिन बेटर यही रहेगा कि आप लोग भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लीजिए ताकि लाइव मार्केट में आप लोग और भी ज्यादा क्लैरिटी के साथ अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर पाए। कल के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा intraday स्टॉक है एच लाइफ, इसके अंदर भी ट्रेडर्स बहुत ही शानदार एनालिसिस है। हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही सुंदर सा ट्रायंगल पैटर्न हम लोग को इसके अंदर बनते हुए नजर आ रहा है और जहां मार्केट के अंदर आज बहुत ही स्ट्रेंथ नजर आ रहा था, वहीं पर एचडीएफसी लाइफ के अंदर हम लोग को कंटिन्यूअस सेलिंग होता हुआ नजर आया है और उसके बाद इसके अंदर एक बहुत ही अच्छा कंसोलिडेशन भी हो चुका है। तो कल अगर ये अपने सपोर्ट जोन को ब्रेक करता है तो इसके अंदर हम लोग को एक अच्छा खासा फॉल देखने के लिए मिल सकता है। तो लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए इसका अपडेट कर दिया है। इसके साथ साथ इसके अंदर एक बहुत ही खूबसूरत सा इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न भी बनते हुए नजर आ रहा है। तो कल अगर ये अपने इस सपोर्ट जोन को ब्रेक करता है तो इसके अंदर हम लोग डबल कंफर्मेशन के साथ अपने ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स मेरा सजेशन यही है कि प्रॉपर ब्रेकडाउन आ जाने के बाद ही आप लोग इस ट्रेड में एंट्री लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा तीसरा इंट्राडे स्टॉक है एचडीएफसी। इसके अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही शानदार बाइंग होते हुए नजर आया है और उसके बाद इसके अंदर बाइंग साइड में ही एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन होता हुआ दिख रहा है। साथ ही में हम लोग ये भी देख सकते हैं कि ये जो लेवल है वो इसके लिए प्रीवियसली भी बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस का काम कर चुका है और यहीं से हम लोग को बहुत बार एक अच्छा खासा फॉल भी इसके अंदर देखने के लिए मिल चुका है। तो कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करता है तो अपसाइड में हम लोग को एक बहुत ही अच्छा खासा मूव देखने के लिए मिल सकता है। तो इसका भी लेवल्स आप लोग जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स एचडीएफसी सेलेक्ट करने के पीछे का भी एक रीजन है, क्योंकि अगर हम लोग एचडीएफसी बैंक के भी चार्ट को ओपन करेंगे यहाँ पर तो हम लोग देख सकते हैं कि एचडीएफसी बैंक के अंदर भी हम लोग को सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। तो कल इसके अंदर भी हम लोग को एक अच्छा खासा मोमेंटम मिलते हुए दिख सकता है। अगर ये 1646 के ऊपर में जाता है उसके बाद ही हम लोग को एचडीएफसी बैंक के अंदर कोई भी मोमेंटम मिलता हुआ नजर आएगा, क्योंकि अगर कोई इसे 1640 के ऊपर में बाई करता है तो मैक्सिमम चांसेस ये भी है कि 1646 के बाद प्राइस के अंदर एक रिवर्सल देखने के लिए मिले, क्योंकि अगर हम लोग लॉन्गर टाइम पीरियड में देखेंगे तो 1646 का जो लेवल है वो बहुत ही बार एचडीएफसी बैंक के लिए रेजिस्टेंस का काम कर चुका है। एचडीएफसी का जो रेजिस्टेंस लेवल है वो अगर आप लोग शॉर्टर टाइम फ्रेम में देखेंगे तो आप लोग को नजदीक नजर आएगा, लेकिन लॉन्गर टाइम फ्रेम में वो 6 पॉइंट ऊपर में है। तो 1646 के ऊपर में जाकर के एचडीएफसी बैंक सस्टेन करता है, उसके बाद ही हम लोग को इसके अंदर भी एक अच्छा खासा मूव देखने के लिए मिल सकता है। और एचडीएफसी बैंक को सिलेक्ट नहीं करने का एक और रीजन ये है कि आज भले ही निफ्टी बैंक के अंदर हम लोग को एक शानदार मोमेंटम दिखता हुआ नजर आया है, लेकिन इंडसइंड बैंक या एसबीआई बैंक इन सब के अंदर हम लोग को एक फॉल होता हुआ ही दिख रहा था। तो ऐसे में हो सकता है कि एचडीएफसी बैंक के अंदर हम लोग को एक ट्रैपिंग सिनारियो देखने के लिए मिले। इसीलिए ट्रेडर्स मैंने आप लोगों के साथ एचडीएफसी का जो चार्ट एनालिसिस है वो शेयर किया है, क्योंकि इसके अंदर हम लोग को एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के साथ intraday ट्रेड प्लान करने का मौका मिल रहा है। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक है टाइटन। टाइटन के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को बहुत ही खूबसूरत सा चैनल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा था। इसका ब्रेकआउट हम लोग को ऑलरेडी देखने के लिए मिल चुका है, वो भी एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में। और अब हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने रेजिस्टेंस के आसपास में आकर के एक कंसोलिडेशन शो कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करता है तो इसके अंदर भी हम लोगों को एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। और टाइटन के अंदर ट्रेडर्स अगर आप लोग वन डे के टाइम फ्रेम में भी देखेंगे तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि 2400 का जो लेवल है एग्जैक्टली वहीं से इसके अंदर एक डिमांड बनता हुआ नजर आया है। तो ऐसे में हो सकता है कि कल भी इसके अंदर एक अच्छा खासा बाइंग होता हुआ हम लोग को नजर आए।
तो इसीलिए ट्रेडर्स कल के लिए आप लोग टाइटन को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि जो मेरा टारगेट है वो थोड़ा सा ज्यादा बड़ा है। अगर लाइव मार्केट में मुझे ऐसा लगा कि ये 2450 के पहले ही रेजिस्टेंस फेस कर रहा है या थोड़ा सा भी मैं अपने टारगेट में चेंज करूंगा तो उसका जानकारी मैं आप लोगों के साथ अपने TELEGRAM CHANNEL पर जरूर शेयर कर दूंगा। तो इसीलिए आप लोग TELEGRAM CHANNEL को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक मैंने आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। साथ ही में अगर आप लोग चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो द मार्केट वर्सियंस ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं और इस ग्रुप को जितने भी लोग ज्वाइन करेंगे उन्हीं लोगों को सिर्फ प्रीमियम ग्रुप में मैं ऐड करने वाला हूं। तो चलिए अब हम लोग अगले स्टॉक्स की एनालिसिस डिस्कस कर लेते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा इंडसइंड बैंक, क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है और ये भी देख सकते हैं कि ये बार-बार इसी ट्रेंड लाइन पर आकर के सपोर्ट लेता हुआ हम लोग को दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो निश्चित ही इसके अंदर भी हम लोग को एक अच्छा खासा फॉल देखने के लिए मिल सकता है। इसीलिए आप लोग इंडसइंड बैंक को जरूर अपने रडार पर रखिएगा और एक परफेक्ट ब्रेकडाउन आने के बाद ही आप लोग ट्रेड में एंट्री लीजिएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स कल के लिए मेरा आखिरी इंट्राडे स्टॉक रहेगा एलटीटीएस, क्योंकि इसके अंदर एक बहुत ही शानदार डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर ऑलरेडी एक बहुत ही बड़ा फॉल हम लोग को देखने के लिए मिल चुका है, वो भी एक बहुत ही अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ में, और उसके बाद कंटिन्यूअस इसके अंदर लोअर हाइज बनते हुए हम लोग को दिख रहा है। तो कल अगर ये अपने 3400 के लेवल को ब्रेक कर देता है तो इसके अंदर हम लोग को एक और शार्प फॉल देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए एलटीटीएस को भी आप लोग चाहे तो अपने रडार पर रख सकते हैं कल के लिए। तो ट्रेडर्स इन सारे intraday stocks को आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। आई होप आपको मेरी एनालिसिस पसंद आई होगी, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और इन सब के साथ साथ भी कुछ और भी स्टॉक्स मेरे रडार पर हैं, जैसे कि TVS Motors, Cipla, PVR, Ambuja Cements. तो अगर इन सब के अंदर कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलता है तो मैं उसे आप लोगों के साथ अपने फ्री TELEGRAM CHANNEL पर जरूर शेयर करूंगा। और साथ ही में ट्रेडर्स आप लोग द MARKETVERSE के लर्निंग वीडियोस को भी जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि उसके अंदर आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन चीजें सीखने के लिए मिलेंगी। तो इसी के साथ आज की हम लोग अपनी इस वीडियो को खत्म करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।